नमस्कात दोस्तों मेरा नाम है किशोर और आप लाइवो हमारे चैनल पर यानि किशोर कुमार बैंड जी पर इस जाल में हम न्यूज ट्रावल वीडियो और ड्रामाज रेगुलर बेसिस पर लाते हैं तो बहुत दिन हो गया कि वीडियो नहीं आ रहे थे मेरा तबियत थोड़ा ठीक नहीं था थोड़ा बुखार सर्दी अभी भी लगा हुआ है तो लास्ट जो वीडियो आपने देखा वो वारा नसी का रेल्वे स्टेशन कैसा दिखता है रात को वारा नसी का पूरा रेल्वे स्टेशन है वो हमने घुमा था अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा तो उपर आई बटन दिया हुआ है उस पे क्लिक करें और आप वो वीडियो देख सकते हो तो आज का जो वीडियो है दोस्तों वो एक अन्बॉक्सिंग वीडियो है एक रक्सैक मैंने लिया था तो उसी का करूंगा क्योंकि बिजनेस परफिस से मैं बहुत जगा पर जाता हूं तो उस कारण से जो है मैंने सोचा सारे जो ट्रावलिंग के चीजे हैं वह एक ही अगर बैग में आ जाए आपका अगर सेम प्रॉबलम है कि आप सोचते हो आप भी ट्रावल करते हो फ्रिक्वेंटली और सोचते हो क्योंकि एक ही बैग में सारा चीज अगर आ जाए और उसे आराम से हम कैरी कर पाए तो यह वीडियो और यह प्रोड़क्ट आप देख सकते हो तो यह जो है ट्रावल का रक्सक है 55 लिटर वाकर सीरीज तो आगे आप पुड़ा अन्बॉक्सिंग देखोगे और फुल रिव करने के लिए तो यह एमाजոन से आया है हमारा ट्राइप्वलका रक्सक और इस रक्सक ट्राइपलकत का जो रक्सjak है इसका कोस्ट विव्श्थ 55 लिटर्स फाए सबसे पहले और इसका कॉस्ट गिराब हमें 2275 तो पहले इसका अन्बोक्शिंग करते है चलिए पहले इसका अन्बोक्सिंग करते है खोलने के बाद सबसे पहले जो है रिसीट मिला है हमें रिसीट जो रिसीट है पहले खोलते हैं भी बैग तो यह रहा ट्राइपॉल का 55 लिटर्स का बैग मैं पूरा खोल के आपको दिखाता हूँ ट्राइपॉल का सेलूटिप लगा हूँ अथा पे सेलूटिप जो रहता है और यह रहा ट्राइपॉल का जो मैनुएल है साथी में आया है तो इसको हम बाद में परेंगे तो यह रहा बैग 55 लीटर्स का ट्राइपॉल की तरफ से ट्राइपॉल की तरफ से तो इस बैग के जितने कमपार्टमेंट्स है और भीतर कैसा दिखता है यह हम आपको कुछी शणों में बताते हैं कुछी दिरबाद आपको बताते हैं अलग सेटप पे जाएंगे हम तो ऐसे कुछ इस तरीके का दिखता है अन्बॉक्सिंग के बाद तो दोस्तों जैसा आप आगे देख पा रहे हो कि ट्राइपॉल का ब्याइग अप रखा हुआ है यह वाकर सीरीज है ट्राइपॉल का और वाकर सीरीज में आपको 55-65 लिटर हर तरीका वेरियेट मिल जाता है यह 55 लिटर का है तो सबसे मेले पहले मैं आपको यह यह जो है मैनुएल जो आ है वो आपको थोड़ा दिखा देता हूं तो यहां पर कुछ चीजे लिखे हुए जैसे की रेन एक्सपोस्टू डेन हो तो इमेडियेटली रेन कवर दे दे फिर किस तरीके से इसे धूना है इन सारे चीजों के बारे में इस जो है यूशुर मैनुएल में लि कि इस रक्सेक को बाहरी जो है तरीके से देखते हैं क्या-क्या दिया हुआ है अब यहां जो है यह सारे अगर नॉट्स मैं कहूं इन्हें तो एक दो तीन चार पाच नौ्ट्स है तो था 5 नौ्ट्स है अगर मैं ऊपर वाला हुड है हुड सेक्षन का अगर मैं इससे खोलू यह सबसे बड़ा है तो इससे अगर खोलू तो आपको मेन کंपर्टमेंच देखने को मिल जाएगा तो इस तरीके का होता है मेन कंपर्टमेंच एसे हम खोलेंगे तो यह एक जोला जैसा है जैसा आप देख पा रहे हो और यहां यह इसमें चेन नहीं है यह जस्ट एक जोला जैसा है अब इसे खोलेंगे तो रसी के माफिक बना हुआ है तो यह रहा यह खुल गया इसके भीतर का जोला इसके भीतर ही है जो में आइटेम्स आपके वो घुसेंगे और और एक साती में रसी दिया हुआ है यह जो रसी है इसे एक्सपैंड करने के लिए दिया गया है तो इस रसी को भी हम खोलेंगे य यह देखिए यह थोड़ा सा एक्सपांड हुआ हमारा जो जोला है वो थोड़ा सा और खुल गया तो यह रहा भीतर भीतर कुछ इस तरीके से दीखता है अगर भीतर अगर देखो तो को अगर देखे अगर आप देख पा रहे हो लाइट ठीक से आ रही है तो यह रहा लेप्टाप का कॉamtपर्टमेंट है और मैं हाथ जो है वो पूरा खुशा के दिखाता हूं किता जो है यह ने पाती है तो यह जो है पकड़ डीजे आपका आधा से जाधा थ्री पूर्थ आपका हाथ घुश जाता है इसके भीतर मैं आपको बाद में जो है इसमें सामान घुशा के दिखाऊंगा 55 लिटर्स का है और हां और एक चीज यह जो लैप्टॉप कॉमपार्टमेंट है इसमें एक अलग बाध से स्टिक दिया हुआ है को इस तरीके का है इस जो है इस्त्रेट रखने के लिए यह दिया हुआ हुआ हो कि है यह ठीक लैप्टॉप कॉमपार्टमेंट के पास ही है यह हो गया और हुट का section और में गुश्ञ कॉमपाटमेंट सेख्शन तो इस बैक का बस बंद करना पड़ता है लॉक चेन लॉक का कोई सिस्टम नहीं है जो माइनस पॉइंट है ट्राइपोल के इस बैग का अगर मैं बात करूं कि अगर इससे नीचे मैं जाओं तो कुछ बैग में चेन मिलते हैं मगर एक चेन भी अगर रहा तो भी कोई फायदा नहीं है क्यों एक चेन होने से क्या है फिर से आपको लंबा जो चेन सिस्टम का लॉक होता है वो खरीदना पड़ता है तो दो चेन मेंडेटरी होते हैं अच्छे तरीके से लॉक करने के लिए जो इसमें प्रेजेंट नहीं है इसमें सबसे पहले आपको मिलेगा यह रहा एक सेक्शन चेन है तो इस चेन को खोलते हैं तो यहां आप कुछ रख सकते हो अपने असेंशियल्स रख सकते हो तो एक चेन पहला चेन अब जाता हूं यह देखिए जैसे कि डाइने तरफ का नौट मैंने खुला तो इधर एक चेन है तो यह रहा इधर भी आपको सामान रख सकते हो और सेम आइडेंटिकल जो चेन आपको मिलेगा इसके लेफ्ट हैं साइड में मैं इस साइड घुमा दे रहा हूं तो यहां भी जो है आपको सेम एक नौट मिलेगा इस नौट को अगर आप फोलेगा होएंगे तो यहां भी एक चेन है यह रहा सेम टाइप का इस पर भी चीज़े जाएंगी कुछ भी आपका जो गीला है पकड़ लीजिए आप ट्रावल कर लेओ गीला है अलग रखना चाहते हो तो इसके भीतर रख से छोटा चीज होना चाहिए या फिर कोई एसेंशियल चीज भी रख सकते हो जैसे की पगड़ लीजिए आपका कोई डॉकुमेंट हो वह सारे चीज़े भी इथर रख सकते हो तो यह तीन चेन अभी तक आपने देखा तीन चेन मैंने खोला है एक यह सेम आइडेंटिकल दूसरे साइट पे और उपर ए पाता है बैक के लोवर एंड पर दो नॉट है इन दो नॉटों को जब आप खोलोगे तो यह खुल जाएगा उसका लोवर पूर्शन तो लोवर पूर्शन पर यह देखिए एक और एक चेन दिया हुआ है तो यह चोथा चेन जो खुल रहा है और यहां जो है वाकर 55 लिखा हुआ है तो वाकर सीरीस का बैग है ट्राइपोल का तो यह चेन खुलेगा इसके भीतर फिर से आप जो है इसके भीतर जो है आप जैसा देख पारे हो जो सैक था में कंपर्टमेंट का वह आ जाता है तो यहां पर आप जो है कुछ एक्स्ट्रा जगा दिया गया है कि उपर यहां कुछ फूट्वेर आप रख सकते हो अपना फूट्वेर एक्स्ट्रा कुछ भी जो सैक में आप देना नहीं चाहते हो जो में सैक में कंपार्टमेंट है उसमें देना नहीं चाहते हो वह यहां आप रख सकते हो तो यह हमारा पाच्वा चेन था जो खुला तो इसे मै मैं बंद करता हूं अभी इस बैक की अगर प्लस पॉइंट्स की बात करूं तो इसका जो कमपैटिबिलिटी है और जिस तरीके से सिलाई किया गया है इसके चेंज और इसके जो नॉट्स यह है यह सारे बहुत ही स्ट्रॉंग है बहुत ही अच्छे हैं जो कि आप दूसरे अगर वेडियंट्स में जाओ तो आपको नहीं मिलेंगे इससे अगर चीप वेडियंट्स में आप जाओ अब इसके नीचे एक पॉर्षन आ जाता है नीचे का पॉर्षन यहाँ पर जैसे लिखा हुए रेन कवर मैं रेन कवर आपको दिखाता हूं सबसे तले तो यह इलास्टिक्स दिया हुआ है इसके वितर रैप किया हुआ है तो यह रहा रेन कवर जो ट्राइपॉल की तरफ से आया है यह लेक्व ट्राइपॉल का जो है लोगो भी दिया हुआ इसमें है ट्राइपॉल का लोगो ट्राइपॉल गियर पूरा बैंग रैप हो जाएगा जब रेन होगा तो आप इसे यूज कर सकते हो तो रेन कवर के साथ-साथ इसमें थोड़ा और जगा है अगर आप कुछ पुछ रखना चाते हो तो आप रख सकते हो तो देन को बर को मैं आप कुछ फोड़ेदर के लिए बाहर रखता हूं तो इसे छोड़ के अब आम इतने ही चेंज है एक एक्स्ट्रा कुर्शन जो मैं अब जो है बैक को दिखाता हूं तो इस बैक में आपको एक कमर में जब आप एक नौट बांते हो तो वहाँ एक चेंड दिया हुआ है यह देखिए यहां आप पर्स या फिर सबसे एसेंशियल जो सब है चीजे नूट्स मतलब अपने करेंसी यह सारे चीज इधर रख सकते हो कि south。」 यहां एक है तो यहाँ एक नौट है जैसद देक पाला है कमर का है यह देखिए इसमें कुशन्स मने हुए है जो ट्राइपॉले एक को दिखाता हूँ कि यहां एक कुशन है यह कमर का कुशन है अब जो है यह हैं का तो यह नॉट मैं खोलता हूँ यहां देखिए आपके पीठ आपके बैक पॉर्षिन में पीठ में दो कुशन दिये हुए हैं यह एडवांटेज ट्राइपोल में आपको मिलता है, क्यूंकि यह बैक 2,275 रूपीस का है, तो कुछ एक्स्ट्रा चीज़े जो आपको उससे कम जो कोस्ट के रक्सेक्स है, उसमें नहीं मिलेंगे, वो है यह कुछ एक्स्ट्रा कुशन्स जो आपके बैक को आराम देगी, तो यह दो कुशन्स और साथ ही उपर भी आपके पीट कंधे के नीचे महां भी कुशन बना हुआ है ये भी खुल सकता है अगर आप खुलना चाहे खोल के ये पुरा सेट कर सकते हो और ये है बैक को कैरी करने का जो पोर्षिन है और साथ ही थर्ड जो इंपोर्टन चीज है वो है कि इस साइड जो मतले ये पनल बनाया दिया गया है उसको आप जो है सिलाही करके बंद भी करवा दे सकते हो ये इसलिए दिया गया है कि आपके कप्रे अगर हीतर बहुत दिन सय क्योंकि ये journalism report केallows दिशा ग्यांउट अगर जाते हो जो ड्राइक नए रह जाते हैं जो इसका टेक्निकल एडवांटेज है अगर देखा जाए सिगूर्टी परपस से थोड़ासा इतना बड़ा एर के लिए जगा भी नहीं चाहिए था जितना इतना जैसा जगा दिया गया है एक उंगली जैसा वह नहीं चाहिए था तो थोड़ासा आपको हो अपार्टमेंट को छोड़ के और साथ ही अगर कहूं तो यहां पर दो जो है दो प्लेसेज बनाए गये हैं जहां पर आप जो है अपना वाटर बोटल केरी कर सकते हो वाटर बोटल केरियर का एक जगा बना दिया गया है दूसरे वाले में ट्राइपोल का जो है लोगों भी दिया हुआ है तो यह दो जगाहे हैं और एक्स्टा तो यह है इंटयों कि या सिसमें है अब किक्या है इसमें बस चीजें भर क्या आपको दिखाना था सज़ेयर CP कि अ और विद है 35 cm का और यह बैब मेनुफेक्चर करने के टाइम पर कहा गया है कि 15 kg तक यह ले सकता है अराम से और वैसे विदाउट एनी लोड अगर कुछ भी ना गुसाते हुए इसका जो वेट आया है वेट जो दिया गया है वो है 1500 ग्राम तो इस पर लोड अब देते हैं और देखते हैं यह कितना लोड ले पाती है तो पैकिंग पूरा तंफ्रीट हो चुका है और यहां जो है दो बेल्स है मैं लड़ा लेता हूँ यह आपका जो है बैक स्ट्रेट रखेगा पीछे इस कारण से दिया हुआ है मैं आपको तो अब मैं बताता हूँ आपको क्या-क्या इसमें घुसा है तो अभी मैं आपको बताता हूँ कि इसके भीतर मैंने क्या-क्या घुसा है फिलहाली इसके भीतर ट्राइपोड नहीं है वह पूरा ट्राइपोड का जो केस है उसको मैंने घुसाया था भीतर तो वह भी फिट ह हो जाता है तो मैं अभी बता रहा हूं क्या-क्या इसमें घुश सकता है मेरे अभी तक मैंने यहां पर जो है इस बैग में जो है एक जीन्स तीन टी-शर्ट और घर का पहने का दो शर्ट टी-शर्ट और उसके बाद जितने विडियोग्राफी मेरे बिजनेस पर्प्रस रिल् प्रून है और उसके बाद जो है लैपटॉप उसमें अल्रेडी घुसा हुआ है लैपटॉप और लैपटॉप के एक्सेसर यह जैसे की माउस और उसका पावर बटन, माइक्रोफोन वो पूरा एक ही चीज में घुसाता हूं तो वो भी घुसा हुआ है और जो है एक एजड अब ही जिस केमरे से शूट हो रहा है वो पूरा पाउच है वो भी मैंने पूरा गुसा के देखा है तो वो पूरा आएगा फिर मैंने सेक को बंद किया है इतने चीजे अभी तक आये है और साथी में जो है फूटवेर जो है मतलब नॉर्मली एक तो जूटा पहन के जाओं तो यह उपर का जो पूरा पूर्शन है यह पूरा पढ़ा हुआ इसमें भी चीजे गुस सकती है इवन आप गर्मी का सीजन हो तो कुछ एक्स्ट्रा टी-शिर्ट भी घुसा सकते हो इतना चोटा जगे में मतलब आपको ज्यादा रैप करना पड़ेगा हम वो कर सकते ही है तो मैं आपको फुटवेर दिखा दू यहां से जो है आपको जो इनर पॉर्शन सेखता है वो भी दिखता है यह देखें यहां भी जो है अगर आप देख पारे हो यहां भी जगह अगरी भी बाकी है जिसमें पकड़ लीजे तीन-चार और कपड़े घुस सकते हैं यहां प यहां भी एक जगह है यह पूरा स्पेस जो है बाकी रह गया है इतने सारे स्पेसेद है कि आप आराम से और थोड़े कप्रे भी जो है वो ले सकते हों इनिश्यन में कॉमपर्टमेंट पर अगर आपका जगह नहीं बचता है तो जैसे कि मेरे शेत्र में यहीं हुआ लें तो यह जो है और हर जो है बेल्स जितने भी बेल्स से थोड़ा सा जो है आपको जो है खीच के बड़ा करना ही पड़ेगा उसका एक मतरे कारण यहीं है कि यह जो पैक है इसमें चीज़े घुसेंगी तो यह बड़ा होगा तो जितना बड़ा होगा उतना आपको जो है इन बेल्ड्स को खोलना पड़ेगा और टाइटन करना पड़ेगा तो कुछ इस तरीक अभी बन गाएगा अब यहां कुछ चीज़े एक्स्ट्रा भी आप घुसा सकते हो मैंने जो है लेंसेज है मैंने कुछ लेंस यहां घुसाए है तो उसके अलावा भी इसमें चीज़ें घुस सकती है और अगर बात करूँ तो एक जगा भी भी बाती है वो है सीधा उपर अगर आप देखें इस बैक के इस फूटके यहां एक चेन और एक एक एक्सिरा है बना हुआ यहां कुछ और समान अगर वीजि़ Yak तो यह है ऑक लावा इसके अलाबा बस यहां पे स्ट्रा जो है एक आर्ट्स वगरा वगरा इंपर्टेंड वा इंपर्टेंट्न ट्राविलिंग जो है आपको लगेगा वो सारे चीज़ गुसा सकते हो इसमें दोस्तों होप आपको यह वीडियो अच्छा लगा वीडियो अच्छा लेगे तो लाइक किजेगा शेर किजेगा दोस्तों के बीच और सब्सक्राइब कर लिजेगा चैनल को इस चैनल में ऐसे वीडियो साथी साथ ट्रावल वीडियो और न्यूस भी आते हैं तो साथी मैं यह आपको बता देना चाहता हूं कि जो लोग यहां पर डेटा एंट्री फ्रॉट इन सब के बारे में भी बात किया जाता है तो नेक्स जो वीडियो रहेगा अगर डेटा एंट्री के कोई दोस्त इसे देख रहे हो तो ओवियसली मैं क्यूंकि मैं मेरी तवियद अच्छी नहीं थी इसी कारण से रिपलाई नहीं दे पा रहा था तो अब फिर से कुछ जादा से जादा information collect करना और वही आप तक पहुचाना वही मेरा काम रहता है तो उसके लिए तैयार रहेगा कि डेटा एंट्री के फ्रॉट के जितने वीडियो अब आएंगे धीरे-धीरे आज के लिए मैं यही पर वीडियो खतम करता हूं और आगे जो है अच्छे वीडि झाल, झाल, झाल